आज आपके साथ dry smoky Flavoured Pasandy की रेसिपी शेयर कर रहे हैं और इन पसंदों को हम सर्व करेंगे एक बहुत ही ज़बरदस्त चटनी के साथ में। इस चटनी से पसंदों का टेस्ट दोबाला हो जाएगा। तो चलिए इस बढ़िया से मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे क्लिक करें। Pasandy बनाने के लिए हमने साढ़े सात सौ ग्राम गोश्त लिया है, जिसके पतले स्लाइस लिए हैं। इस गोश्त को हमने धोकर रख दिया था स्ट्रेनर पर ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए और ये बिल्कुल ड्राई हो जाए। अब इन पीसेस को एक चॉपिंग बोर्ड पर रखेंगे और एक नाइफ़ की मदद से या फोक की मदद से मार्क्स बना देंगे। ऐसा करने से पसंदों में अंदर तक मसाला जज्ब हो जाएगा। तो इस तरह से हम सारे पीसेस पे फोक की मदद से कट्स लगा देंगे। तो सभी पसंदों पे हमने मार्क्स लगा दिए हैं। अब हम इनको एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले इसमें डाल देंगे तीन से चार चम्मच दही, कच्चे पपीते का पेस्ट चार चम्मच, नमक एक छोटे चम्मच, लहसुन अदरक का पेस्ट चार चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच, कुटी लाल मिर्च एक छोटा चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच, ज़ीरा पाउडर दो चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, सौंफ का पाउडर एक चम्मच, चाट मसाला एक चम्मच, एक नींबू का रस निकाल लिया है, उसको भी हम मिला देंगे इस पसंदों में। अब लास्ट में डाल देंगे चार चम्मच रोस्टेड बेसन। हमने चार चम्मच बेसन लिया था, उसको हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया था, उस बेसन को मिला देंगे। या बेसन आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से डालिएगा, बेसन इतना डालना है जो पसंदों पर अच्छे तरीके से कोट हो जाए। अब इन सभी मसालों को पसंदों में अच्छे तरीके से मिला देंगे और इन पसंदों को मैरिनेट होने के लिए रख देंगे तकरीबन चार से पाँच घंटे। Pasandy कई तरह से बनाए जाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर ड्राई pasandy बना रहे हैं। इन पसंदों का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से हमने मिला दिया है। अब हम इसको ढक के रख देंगे चार से पाँच घंटे के लिए। जब तक हमारे pasandy मैरिनेट हो रहे हैं, pasandy के लिए चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हरी मिर्च ली है, चार पांच लाल मिर्च ली है, लहसुन की छः से सात कलियाँ ली हैं, एक टमाटर लिया है। अब इन सभी चीज़ों को एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और साथ में डाल देंगे एक चम्मच दही और नमक और इसको ग्राइंड कर लेंगे। इस चटनी के साथ आप पसंदों को सर्व करेंगे तो पसंदों का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर ये चटनी बनकर तैयार हो गई है। इसमें लास्ट में हम डाल देंगे आधे नींबू का रस। अब इस चटनी को एक साइड रख देते हैं और हमारा pasandy मैरिनेट हो चुके हैं, तब उनको फ्राई कर लेंगे। तो गैस पर रख देंगे एक पैन और उसमें डाल देंगे दो चम्मच तेल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो मैरिनेटेड pasandy को एक एक करके इसमें पैन में रख देंगे और लो फ्लेम पर सेकेंगे।
थोड़ा सा ऊपर से भी तेल डाल देंगे। जब एक साइड से सिक जाएंगे तब हम पसंदों को पलट देंगे और दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। इस तरह से उलट पलट के हम दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक पसंदों को सेक लेंगे। पसंदे सेकने में ही गल गए हैं। आप एक बार चेक कर लें कि आपके पसंदे गले या नहीं गले। अगर ना गले तो आप उसको थोड़ी देर ढक कर रख दें, लो फ्लेम पर पसंदे गल जाएंगे। तो सभी पसंदों को हमने फ्राई कर लिया है। बीच में गैप बनाएंगे और इसमें रख देंगे एक कटोरी और हमने दो कोयले को जला कर रखा है, उन कोयले को बीच में रख देंगे और ऊपर से डाल देंगे घी और इसको कवर कर देंगे पैन को। सारा स्मोक पसंदे के अंदर समा जाएगा। इस स्मोकी फ्लेवर के साथ पसंदे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अब इसको खोल देंगे और कटोरी को हटा देंगे और हम पसंदों को सर्व करेंगे चटनी के साथ और लच्छेदार प्याज के साथ। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। फिर मिलेंगे बढ़िया सी मज़ेदार रेसिपी के साथ।